क्या ayodhya ram mandir में एक पुजारी Valmiki जाति से बनाएंगे पीएम Modi? ये सवाल हम इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि आज पीएम Modi ने ayodhya में नए नवेले इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन किया है और इसका जो नाम है वो रखा है महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट ayodhya धाम। आज पीएम वहां पहुंचे और इस एयरपोर्ट का उद्घाटन किया। लेकिन क्या सिर्फ एक एयरपोर्ट का नाम महर्षि वाल्मीकि के नाम पर रख देने से Valmiki जाति का कल्याण हो जाएगा, या फिर पीएम Modi एक कदम और आगे बढ़ेंगे और Ram Mandir के पुजारियों में कम से कम एक पुजारी तो Valmiki जाति से जरूर बनाएंगे? Valmiki रामायण के बिना राम का अस्तित्व नहीं, इसलिए Valmiki जाति के लोगों को संघ वाले यही समझाते हैं कि देखो महर्षि वाल्मीकि ने ही रामायण लिखी और उन्हीं के कारण राम को पूरी दुनिया जान सकी। अगर ऐसा है तो फिर Valmiki जाति के किसी व्यक्ति के Ram Mandir में पुजारी बनने में क्या दिक्कत हो सकती है? Valmiki समाज को अगर हिंदू माना जाता है और ये दावा किया जाता है कि सनातन में सभी को समान माना जाता है, गुण कर्म के आधार पर वर्ण तय होते हैं, तो फिर Valmiki पुजारी की नियुक्ति में भला किसी को क्या ऐतराज हो सकता है?
हमारी मांग है कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो Ram Mandir बन रहा है उसके अंदर Valmiki समाज के पुजारी लगाए जाएं, उसके अंदर दलित समाज के पुजारी लगाए जाएं, उसके अंदर जो ट्रस्ट है वो Valmiki समाज के लोगों का उसमें भागीदारी होनी चाहिए, दलित समाज की होनी चाहिए।
हम चाहते हैं, माननीय Modi जी आपसे हम अनुरोध करते हैं कि ayodhya में Valmiki मंदिर के पुजारी Valmiki समाज से ही नियुक्त किया जाए। यदि आप हमारे समाज के बारे में, अ, स्थायी स्थान बनाना चाहते हैं तो हम चाहते हैं कि Valmiki मंदिर में Valmiki समाज से ही कोई पुजारी नियुक्त किया जाए।
Ram Mandir बनाने का सारा श्रेय बीजेपी, आरएसएस और वीएचपी जैसे हिंदू संगठन और हिंदू पार्टियां ले रही हैं, लेकिन ये भी सच है कि बाबरी मस्जिद विध्वंस में भी दलित और ओबीसी जातियों का हिंदूकरण कर उनका इस्तेमाल किया गया था। मैं एक कार सेवक था जैसी मशहूर किताब के लेखक और आरएसएस के पूर्व स्वयंसेवक जो हैं भंवर मेघवंशी, उन्होंने किताब लिखी है और वो बता चुके हैं कि वो Ram Mandir आंदोलन में शामिल हुए थे, उनके जैसे बहुत सारे लोग शामिल हुए थे और मंदिर यहीं बनाएगा का नारा लगाते हुए वो बाबरी मस्जिद को गिराना चाहते थे। ये एक सबूत, एक गवाही है कि कैसे उनका हिंदूकरण किया गया था। लेकिन अब दलितों और ओबीसी के लोगों को ना Ram Mandir ट्रस्ट में जगह मिल रही है और ना ही वो मंदिर के पुजारी बन सकते हैं। बीजेपी ने, वीएचपी ने, तमाम हिंदू संगठनों ने Ram Mandir पर राजनीति की और वो देश के प्रधानमंत्री बन गए। Modi अब देखें पीएम है, दूसरी बार, तीसरी बार भी अभी चुनाव लड़ेंगे, हो सकता है कि Ram Mandir के नाम पर जीत जाएं, तो उन्होंने तो सब कुछ हासिल कर लिया, लेकिन दलित पिछड़े ओबीसी को क्या मिला? आपको गुजरात दंगों का पोस्टर बॉय अशोक परमार तो याद ही होगा। हाथ में तलवार लेकर वो दलित हिंदू बनने निकला था, लेकिन बेचारा हिंदू बन नहीं पाया। फिलहाल अहमदाबाद में फुटपाथ पर जूते चप्पल ठीक करने की एक छोटी सी दुकान चलाता है। जब सियासी इस्तेमाल करना था तो अशोक परमार जैसे, भंवर मेघवंशी जैसे दलित पिछड़ों का इस्तेमाल हुआ और जब पुजारी बनाने का वक्त आया तो एक ब्राह्मण मोहित पांडे को Ram Mandir का पुजारी बना दिया। अशोक परमार जैसे लोगों को यह मौका नहीं मिला क्योंकि हिंदू धर्मशास्त्रों के मुताबिक कोई दलित या शूद्र ओबीसी मंदिर का पुजारी नहीं बन सकता और सनातनी भी खुद यही बात कहते हैं।
ब्राह्मण ही मतलब ब्राह्मण एक ऐसी चीज़ है, ब्राह्मण ही सब काम करवाता है। अब आप देख लो, आप अगर आप जय भीम वालों से करवाओगे तो वो ना तो शास्त्र जानते हैं अभी, ना मतलब कुछ जानते हैं, ना मतलब आप कुछ भी ले लो, कुछ नहीं जानते वो। एक ब्राह्मण ही है जो ये सब चीज़ जानता है।
इसलिए हमें समझना चाहिए कि हिंदुत्व की राजनीति कभी भी दलित पिछड़ों का भला नहीं कर सकती। शायद इसीलिए बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि हिंदू राष्ट्र को किसी भी कीमत पर रोका जाना चाहिए। Valmiki समाज दलितों में भी सबसे ज्यादा पिछड़ा है। उन्हें अच्छी सरकारी सुविधाएं चाहिए, सरकारी नौकरी चाहिए, लेकिन Modi उनके पैर धोने का दिखावा तो करते हैं, लेकिन उन्हें पक्की नौकरियां नहीं देते। वो बेचारे ठेके पर नौकरी करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। Valmiki जाति के जो लोग हैं वो सफाई कर्मी 12 से 14 घंटे की नौकरियां करने को मजबूर हैं, ठेकेदार के आ, सामने वो मजबूर हो जाते हैं, लेकिन उनके आ, लिए सरकारी तौर पर कोई इस तरह के इंतजाम नहीं होते। दलित एक्टिविस्ट कहते हैं कि Valmiki समाज के बच्चों को अच्छी शिक्षा चाहिए, स्कॉलरशिप चाहिए, लेकिन पीएम Modi उन्हें सशक्त करने की बजाय बस नामकरण जैसा दिखावा कर रहे हैं।
आज भी ये स्थिति है, स्वच्छ भारत अभियान के नाम पे करोड़ों करोड़ अरबों रुपए खर्च किया गया, मगर जो तीस तीस साल से कच्चे कर्मचारी हैं, जो तीस तीस साल से कच्चे सफाई कर्मचारी हैं, आज तक उनको पक्का नहीं किया गया है।
हमारे समाज के जो सफाई कर्मी हैं उनके लिए यांत्रिक सुविधाएँ उपलब्ध करवाई जाएं और उनको पूरे देश में स्थायी किया जाए, ये ठेका प्रथा बंद की जाए। दूसरे नौकरियों में ठेका प्रथा जारी रहे या ना रहे, लेकिन हम चाहते हैं हमारे सफाई कर्मी समुदाय के लिए ठेका प्रथा को तत्काल समाप्त किया जाए और उन्हें पूरे देश में स्थायी किया जाए।
आरएसएस और हिंदुत्व की राजनीति करने वालों का कहना है कि जातियों के बीच में समरसता होनी चाहिए और सभी जातियां अपना अपना काम करें। यानी वो कहते हैं कि अनटचेबिलिटी भले ही ना हो, लेकिन जो समाज में जाति व्यवस्था है वो कायम रहे। ये जो गांधीयन आइडियोलॉजी है, सावरकर की आइडियोलॉजी है, गोलवलकर और गोडसे की जो ये आइडियोलॉजी है कि जातियां बनी रहें, यानी ये लोग जातियों के खात्मे की बात नहीं करते, बल्कि ये कहते हैं कि जातियां बनी रहें, बस आपस में किसी तरह का भेदभाव ना करें और सब अपनी जातियों का काम करते रहें। जबकि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जैसे जो महानायक हैं वो जातियों के संपूर्ण विनाश की बात करते हैं, कंप्लीट एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, इसकी वो बात करते हैं। और संघ क्या कहता है? संघ की जो समरसता है यही है कि दलित पिछड़ी जातियां उनके कथित हिंदू राष्ट्र के लिए सस्ता लेबर उपलब्ध कराएं।
उनके घरों की सफाई करने के लिए, गाड़ियां साफ करने के लिए, कपड़े धोने के लिए, कुत्ते टहलाने के लिए, बूट पॉलिश करने के लिए, मजदूरी करने के लिए दलित पिछड़ों के बच्चे आसानी से उपलब्ध हो जाएं। इसलिए सबसे ज़्यादा हमला दलितों पिछड़ों की शिक्षा पर हो रहा है, ताकि उन्हें आपके बच्चे मजदूर के रूप में मिल सकें, अफसर के रूप में वो ना मिल सकें। जबकि वो अपने बच्चों को अंग्रेजी मीडियम में पढ़ाकर विदेशों में सेट कर रहे हैं और हमारे बच्चों को तलवार और त्रिशूल थमा रहे हैं।
पढ़ाई लिखाई बची है क्या? आपके यहाँ सरकारी स्कूलों की स्थिति कैसी है? विश्वविद्यालय कैसे है? सब बर्बाद हो गया। जब सब बर्बाद हो गया तो आपसे कोई सवाल न पूछे, इसलिए इस देश में हिंदू मुस्लिम की आग लगाई जा रही है। प्रधानमंत्री हिंदू, राष्ट्रपति हिंदू, उपराष्ट्रपति हिंदू, सबसे ज्यादा मुख्यमंत्री हिंदू, सबसे ज्यादा सांसद और विधायक हिंदू, सब कुछ हिंदू है। फिर हिंदू धर्म खतरे में कहां से है भाई? और किससे खतरे में है? न हिंदू धर्म खतरे में है, न हिंदू राज खतरे में है। अगर खतरे में है तो भारत का संविधान खतरे में है।
हमें पूछना चाहिए कि पीएम Modi हमारे बच्चों को स्कॉलरशिप कब देंगे? पीएम Modi हमारे आरक्षण पर हमला कब बंद करेंगे? पीएम Modi ने हमारी महिलाओं को कोटे के अंदर कोटा क्यों नहीं दिया? क्यों हमारे समाज के प्रोफेसर्स को परमानेंट नहीं किया जाता? क्यों दलित समाज पर लगातार अपराध होते हैं? क्यों दलित सफाईकर्मी ठेके पर नौकरी करने को मजबूर हैं? क्या सिर्फ दिखावे के लिए महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट नाम रखा गया है, या फिर पीएम Modi Ram Mandir में भी Valmiki पुजारी को नियुक्त करेंगे? आपका इस बारे में क्या कहना है? आपको क्या लगता है कि ऐसा हो सकता है? अगर सही में हिंदू एक हैं, सभी हिंदुओं को बराबर वो मानते हैं, तो फिर क्यों एक Valmiki जाति के पुजारी को Ram Mandir का पुजारी नियुक्त नहीं किया जा सकता? इस पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके लिखें। आपसे अपील है वीडियो को शेयर करें, ज़रूरी मसला है ताकि लोगों को भी इससे समझ बनाने में आसानी हो सके। आपसे अपील है चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो के अंत में आपसे एक छोटी सी अपील।
साथियों, अगर आपको द न्यूज़ बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यूआर कोड को स्कैन करें और News Beak Foundation के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यूआर कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsbeak at the rate yes bank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है News Beak Foundation, account number है 023588700000640। IFSC कोड है YESB0000235। Bank का नाम Yes Bank है और Branch है Nehru Place दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें, टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें 8595794224 पर व्हाट्सएप करें।